एनडीटीवी को जो उनके कंटेंट राइटर्स लोग हैं उनके उनको जो है नौकरी से या तो निकाल देना चाहिए या उनको अपनी जो भाषा है उसको सुधार देना चाहिए और देश विरोधी भाषा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इसके साथ साथ मैं उनको ये भी बोलना चाहती हूँ, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग सकता है इन लोगों के ऊपर। आदरणीय सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है, क्या वो सुप्रीम कोर्ट को भी नहीं मानते हैं? मतलब अब वो राजनीति पर उतर आए हैं। अब क्या हमेशा से राजनीति पर उतरे हुए हैं? आपको आदरणीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला गलत लग रहा है? पूरा फैसला हिंदुस्तान के पक्ष में आया है, आप उस उस फैसले का आज तौहीन कर रहे हो। आप लोगों को इतनी सी अकल नहीं है कि आपको किस प्रकार की बात करनी है। आप कोर्ट के फैसले की बात कर रहे हो। कहाँ का विवाद, कौन सा विवाद, किस बात का विवाद? विवाद सिर्फ ये था कि वो भूमि किसको बिलोंग करती है, किसकी वो भूमि है। और कोर्ट ने तथ्यों के आधार पर सालों साल ये लड़ाई चली है कोर्ट के अंदर, और उसके बाद तथ्यों के आधार पर ये निर्णय लिया गया है। कोई भावुक निर्णय नहीं था ये, कोई कोई इमोशनल निर्णय नहीं था, बिल्कुल भी नहीं। ये फैक्ट बेस्ड निर्णय था जो आदरणीय सुप्रीम कोर्ट ने दिया। तो फिर क्या परेशानी है एनडीटीवी को या किसी और आ, ऐसे ऐसे जो ये लेफ्टिस्ट लोग हैं या जो ये देश की संस्कृति के विरोधी लोग हैं, उनको किस बात की परेशानी है, किस फैक्ट की बात कर रहे हैं? और अगर तुम्हारे पास इतने फैक्ट थे तो तुम गए क्यों नहीं भैया सुप्रीम कोर्ट में, प्रेजेंट करते, अपना लॉयर खड़ा करते, तब मानती मैं। Owaisi साहब, ये जो गंदी राजनीति आप करते हो ना मुस्लिम लीडर्स के नाम पर, इसको घर रखिए। अगर आप इतने बड़े हिंदुस्तान के मुस्लिम लीडर होते तो हिंदुस्तान के हर कोने से आपको वोट मिलती, मुसल मुस्लिम वोट्स मिलती, कोई नहीं देता आपको। आप हैदराबाद के अंदर जीत जाते हो, वही बहुत बड़ी बात है। और जहां तक आप ये बात कर रहे हो, मैं आपको फिर से याद दिला देना चाहती हूं कि हिंदुस्तान के स्वर्गीय आदरणीय पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी ने इस प्रथा को, इफ्तार party की प्रथा को जो राष्ट्रपति भवन में चलती थी 2002 में रोक दिया था। और उन्होंने ये बात बोली थी अपने मुंह से कि ये एक धार्मिक कार्यक्रम है और इस तरीके का कार्यक्रम राष्ट्रपति भवन में, क्योंकि ये सार्वजनिक भवन है, ये हिंदुस्तान के लोगों का भवन है, यहाँ नहीं होना चाहिए। तो Owaisi साहब से मैं अब आपके चैनल के माध्यम से पूछना चाहती हूँ, वो क्या आपसे कम मुस्लिम मुस्लिम थे? उनको अपने धर्म पे क्या कम भरोसा था? उनको क्या अपने लोगों से प्रेम नहीं था? हिंदुस्तान के लिए सम्मान नहीं था? लेकिन वो आपसे बहुत बड़े धार्मिक थे। फर्क पता है क्या है Owaisi साहब? वो पहले हिंदुस्तानी थे, पहले वो हिंदुस्तान के बेटे थे, मां भारती पर विश्वास रखते थे, हिंदुस्तान के प्रत्येक नागरिक, हर आवाम के लिए वो जीते थे। तो ये जो गंदी राजनीति आप कर रहे हो, इसको बंद कर दीजिए। और आज आप कह रहे हो हिंदुओं की जीत हुई, फिर से आपने ये धर्म की चोट मारी है, फिर से धर्म की चोट मारी है। Owaisi साहब ने बोला हिंदुओं की जीत, कौन से हिंदुओं की जीत, कौन से हिंदुओं की जीत? ये धर्म की बात नहीं है mister Owaisi, please get this in your head straight and clear. ये धर्म की बात नहीं है शिरीन, ये बात है हिंदुस्तान के इतिहास की, ऐतिहासिक रॉन्ग को करेक्ट करने की, ये बात है हमारी संस्कृति की। रामचंद्र भगवान और जो पुरुषोत्तम, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी हैं, वो हमारा इतिहास है, हमारा गौरव है, हमारा गर्व है। अरे ये लोग तो वो लोग हैं, मुझे अभी तक मैंने पढ़ा है कि जब सोमनाथ के मंदिर को रिकंस्ट्रक्ट करने की बात हुई थी तो उसका विरोध किया था स्वर्गीय पंडित नेहरू जी ने।
आप सोचो, सोमनाथ के मंदिर का विरोध।
मैम, इस बीच Ayodhya में PM Narendra Modi के द्वारा भूमि पूजन किया गया, तो उसी को लेकर All India Muslim Personal Law Board इस तरीके की बयानबाजी करता है और वो ये कहता है कि मस्जिद थी और मस्जिद रहेगी।
देखिए, सबसे पहले मैं आपके चैनल के माध्यम से हिंदुस्तान के पूरब से लेके पश्चिम और उत्तर से लेके दक्षिण तक जितने भी तमाम हिंदुस्तानी हैं, चाहे वो किसी भी धर्म को मानते हैं, उनको हृदय से बधाई देना चाहती हूं, क्योंकि आज जो एक ऐतिहासिक गलती हिंदुस्तान के अंदर एक क्रूर मुगल शासक ने करी थी, वो जो गलती है उसको सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद आज आदरणीय प्रधानमंत्री के हाथों से वहां पर भूमि पूजन और शिलान्यास के माध्यम से राम भगवान जी का दूसरा वनवास खत्म हो गया। एक वनवास वो पहले काट कर आए थे और एक वनवास आज जो इतने सालों से वो 500 साल से वो जो है तंबू और टाट में रह रहे थे, आज फाइनली उनका वनवास खत्म हुआ और वो घर आए। इसके लिए सबको बधाई। और दूसरी बात शरीन, मैं ये बोलना चाहती हूँ आपसे और तमाम उन लोगों से जो इस तरीके की घटिया राजनीति आज भी कर रहे हैं, ये रामलला, राम जन्मभूमि Ayodhya, ये कोई धर्म का सवाल नहीं है, ये किसी हिंदू आस्था का सवाल नहीं है, ये हमारी संस्कृति का सवाल है, ये हमारी ऐतिहासिक विरासत का सवाल है, ये हमारे आदर्शों का सवाल है, ये हिंदुस्तान का इतिहास है जिसको डिस्टॉर्ट कर दिया गया था, जिसको खत्म करने की पूरी तैयारी कर दी गई थी। उस गलती को जिसको बहुत पहले सुधार देना चाहिए था, आज सुधारा गया, तो क्यों इन लोगों को दुख हो रहा है? जहां तक वक्फ बोर्ड का सवाल है, जिस तरीके का ट्वीट उन्होंने किया वो ट्वीट मैंने भी देखा और मुझे इतना दुख लगा, ऐसा लग रहा है जैसे बाबर की आत्मा इनके अंदर घुस गई है और उसी प्रकार की ये बातें कर रहे हैं जैसा एक अन्याय उस मुगल शासक ने, उस निरंकुश शासक ने हिंदुस्तान के अंदर किया था। आज ये भारतवर्ष के अंदर बैठ करके ये बात कर रहे हैं, लेकिन ये केवल दो चार छह दस लोग हैं, ये हिंदुस्तान के मुस्लिमों की आवाज नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। अगर ऐसा होता तो इकबाल भाई आज भूमि पूजन में नहीं बैठे होते। इकबाल भाई वहां पर बैठ करके सर्वधर्म सुखाय का जो जो पाठ हम सब पढ़ाते हैं, जो हमारी संस्कृति है, उसका उदाहरण नहीं बनते। तो इन लोगों की क्या चिंता करनी है? ये लोग वो हैं जो हिंदुस्तान को कभी एक नहीं होना होने देना चाहते। क्यों? क्योंकि इनके पर्सनल एजेंडाज हैं, ये अपने पर्सनल स्कोर सेटल करना चाहते हैं। लेकिन आज पाँच अगस्त हिंदुस्तान में जाना जाएगा सांस्कृतिक स्वतंत्रता दिवस के रूप में। अभी पंद्रह अगस्त को आने वाला है हमारा दिवस और आज भी है। तो अब अगस्त हमारे लिए महीना जो है बहुत ही पर्वमय महीना हो गया है। पाँच अगस्त मना जाए मनाया जाएगा और फिर पंद्रह अगस्त मनाया जाएगा। जिनको दुख हो रहा है उनको मैं ये याद दिला देना चाहती हूँ कि आज जो है सत्य की असत्य पर विजय फिर से हुई है। धर्म ने अधर्म का संहार किया है और धर्म की अधर्म पर फिर से विजय हुई है। जिन लोगों को धर्म नहीं पता, जिन लोगों को इतिहास नहीं पता, वो लोग इस तरीके की बातें करेंगे कि हम यहाँ पर मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाएंगे, तुम्हें खुश होना है तो हो लो। इतनी छोटी घटिया सोच उन तमाम वन परसेंट लोगों की हिंदुस्तान के जो जो नागरिक हैं मुसलमान, उनकी भाषा नहीं हो सकती और ये बात हमें माननी भी नहीं चाहिए। जहाँ तक रामलला का सवाल है, रामलला ने केवल हिंदुओं की नहीं, हिंदुस्तान के प्रत्येक नागरिक की हर जीवन के हर पहलू में उन्होंने हमारे जीवन को टच किया है। चाहे पारिवारिक जीवन देख लीजिए, चाहे सांसारिक जीवन देख लीजिए, सामाजिक देख लीजिए, एक राजा के रूप में देख लीजिए, वो हमारे आदर्श पुरुष हैं। उनको मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहा जाता है। क्यों मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहा जाता है? वो वो भगवान श्री राम हैं जिन्होंने अपने जीवन काल में अपनी माता के लिए अपना पूरा राजपाट छोड़कर अपने भाई को देकर वो चौदह वर्षों के वनवास में निकल गए और उस वनवास के दौरान उन्होंने केवट को ले केवट का सम्मान किया और शबरी के जूठे बेर खा के उनको वात्सल्य का, मातृत्व का एहसास दिलाया और एक गिलहरी का तक वो जो है सम्मान करे। तो ऐसे भगवान श्री राम जिन्होंने हमारे को जीवन के इतने पाठ पढ़ाए, जिन्होंने हमें ये सिखाया है कि जिंदगी में इंसानियत सबसे बड़ी चीज़ है, संस्कृति सबसे बड़ी चीज़ है। आपको अब मर्यादित होकर के हर एक के लिए, सारी प्रजा के लिए, हर व्यक्ति के लिए काम करना चाहिए। ऐसा भगवान जो है, जो ऐसे मर्यादा पुरुषोत्तम राम है, वो किसी धर्म के नहीं हो सकते, वो देश के हैं, वो हिंदुस्तान की विरासत है, वो हमारी संस्कृति है। और हमने आज अपनी सांस्कृतिक धरोहर का फिर से जो है सम्मान किया है, उसको संगठित किया है। कि मैंने कभी ना अपने जीवन काल में ये सोचा नहीं था कि मैं ये दिन कभी देख पाऊंगी। वो आज आज मैं बहुत ही अभिभूत हूँ, बहुत ही प्रसन्नचित्त हूँ और बहुत ही भावुक भी हूँ, क्योंकि दो निर्णय मैं कॉलेज डेज से सोचा करती थी क्या होएंगे, एक धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए का हटना और दूसरा राम लला का अपने जन्म स्थान पर जाना। और ये तो ऐतिहासिक सत्य है, ये कोई ये कोई फिक्शन तो है नहीं, ये तो फैक्ट है ना कि राम लला का वो जन्मस्थली है। उस अन्याय को राम लला और हिंदुस्तान सदियों से पाँच सौ साल से झेलता आ रहा है, चुपचाप सहता आ रहा है।
मैम 500 साल की आपने बात की, 500 साल के बाद ये जिस जब जब से इसके लिए तमाम लड़ाइयाँ हुई, तमाम आंदोलन किए गए कि जहाँ पे रामलला का जन्म हुआ था वहाँ पे Ayodhya में मंदिर बनना चाहिए, जिसके लिए उसका फैसला आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने 2019 9 नवंबर को दिया। उसके बाद ये भी सारा मामला सॉर्ट आउट हो गया, उसके बाद Ram Mandir बनने की अब वहाँ पे शिलान्यास भी हो चुका है। उसको लेकर आज एनडीटीवी की तरफ से एक ट्वीट किया जाता है जिसमें वो ये लिखते हैं कि विवादित जमीन पर PM Narendra Modi ने शिलान्यास किया। जब जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला आ चुका है तो उसमें विवादित क्यों क्या रह गया? तो ये विवादित जमीन का क्या मतलब है?
मुझे ऐसा लगता है कि एनडीटीवी को जो उनके कंटेंट राइटर्स लोग हैं उनके उनको जो है नौकरी से या तो निकाल देना चाहिए या उनको अपनी जो भाषा है उसको सुधार देना चाहिए और देश विरोधी भाषा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इसके साथ साथ मैं उनको ये भी बोलना चाहती हूँ, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग सकता है इन लोगों के ऊपर।
आदरणीय सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है, क्या वो सुप्रीम कोर्ट को भी नहीं मानते हैं? मतलब अब वो राजनीति पर उतर आए हैं। अब क्या हमेशा से राजनीति पर उतरे हुए हैं? आपको आदरणीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला गलत लग रहा है? पूरा फैसला हिंदुस्तान के पक्ष में आया है, आप उस उस फैसले का आज तौहीन कर रहे हो। आप लोगों को इतनी सी अकल नहीं है कि आपको किस प्रकार की बात करनी है। आप कोर्ट के फैसले की बात कर रहे हो। कहाँ का विवाद, कौन सा विवाद, किस बात का विवाद? विवाद सिर्फ ये था कि वो भूमि किसको बिलोंग करती है, किसकी वो भूमि है। और कोर्ट ने तथ्यों के आधार पर सालों साल ये लड़ाई चली है कोर्ट के अंदर, और उसके बाद तथ्यों के आधार पर यह निर्णय लिया गया है। कोई भावुक निर्णय नहीं था ये, कोई कोई इमोशनल निर्णय नहीं था, बिल्कुल भी नहीं। ये फैक्ट बेस्ड निर्णय था जो आदरणीय सुप्रीम कोर्ट ने दिया। तो फिर क्या परेशानी है एनडीटीवी को या किसी और आ, ऐसे ऐसे जो ये लेफ्टिस्ट लोग हैं या जो ये देश की संस्कृति के विरोधी लोग हैं, उनको किस बात की परेशानी है, किस फैक्ट की बात कर रहे हैं? और अगर तुम्हारे पास इतने फैक्ट थे तो तुम गए क्यों नहीं भैया सुप्रीम कोर्ट में, प्रेजेंट करते, अपना लॉयर खड़ा करते, तब मानती मैं। सोचो आज इस तरीके की बातें अगर वो अपने चैनल के माध्यम से कर रहे हैं तो ये बिल्कुल निंदनीय है। उनको इस तरीके की बात कतई नहीं करनी चाहिए। हिंदुस्तान के लिए आज बहुत बड़ा दिन है, ऐतिहासिक दिवस है, हमारे लिए खुशी का दिवस है। हर घर में दीप जल रहे हैं, हर घर में पूजन हो रहा है, और ये लोग फिर से डिवाइड एंड रूल की बात कर रहे हैं। ये फिर से हिंदुस्तान को जोड़ने के बजाय तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अखंड भारत बना बना रहे हैं हम, और अखंड भारत है हमारा। जब धारा 370 हटी उसके बाद सही मायनों में हिंदुस्तान अखंड भारत बना, और उस अखंड भारत के अंदर जो ऐतिहासिक गलती हुई थी उस गलती को आज सुधार करके रामलला का दूसरा वनवास खत्म कर दिया गया, रामलला को उनके घर में विराजित किया गया। तो इन लोगों के पेट में दर्द हो रहा है, और हो रहा है तो इनको बोलिए अपने घर में चूर्ण खाएं और चुपचाप बैठे।
मैम, यहाँ पे Rahul Gandhi ने भी एक सवेरे ट्वीट किया था और वो भी राम जी की कभी काफ़ी ज़्यादा तारीफ करते हैं। और यहाँ पे असदुद्दीन Owaisi ने भी ये कहा है कि हिंदुत्व की जीत हुई है। मतलब आज तक जो असदुद्दीन Owaisi बाबरी मस्जिद को ना भूलने वाली बात कर रहे थे, आज वो भी इस चीज़ को मान रहे हैं कि रामलला की जीत हुई है।
Owaisi जी का तो मैं उनको बेपेंदे का लोटा बोलती हूँ। थाली का बैंगन होता है ना, कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, उनको खुद ही नहीं पता उनको क्या बोलना है, उनका दिमाग में वो क्लियर नहीं है उनको क्या बोलना है, उनको जिंदगी में चाहिए क्या, वो खुद ही क्लियर नहीं है। मुझे समझ में नहीं आता है कि ये ये पार्लियामेंटेरियन है, लॉ मेकर है ये, और इतने गैर जिम्मेदाराना बयान ये कई बार दे देते हैं शिरीन कि मुझे दुख होता है। अभी कुछ दिन पहले इनका एक बहुत ही गंदा सा एक, एक मतलब इतनी तुच्छ राजनीति वाला एक ट्वीट मैंने पढ़ा जिसमें इन्होंने लिखा कि अगर हिंदुस्तान के आदरणीय प्रधानमंत्री जी Ayodhya में जाते हैं शिलान्यास के लिए तो ये हमारे संविधान की जो है अवहेलना है, और हम जो धर्मनिरपेक्षता की बात करते हैं उस पर कुठाराघात है। ये उस, उस Owaisi साहब, मैंने इनसे उस दिन भी पूछा था ट्वीट के माध्यम से और आपके चैनल के माध्यम से पूछना चाहती हूँ, भाई उस वक्त आप कहाँ थे जब हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान की राजधानी के अंदर राष्ट्रपति भवन जो एक सार्वजनिक भवन है उसमें हम टैक्स पेयर के पैसों से इफ्तार की party की जाती थी।
इफ्तार का आयोजन किया जाता था और आप भी जाते होंगे उसमें Owaisi साहब, Sonia Gandhi जी भी जाती थी, आप सब लोग इफ्तार की party वहां पर करते थे। तब आपको याद नहीं आया कि एक, एक ये धार्मिक आयोजन है, एक, एक किसी धर्म से रिलेटेड party वहां पर हो रही है? तब आपने कुछ नहीं बोला, तब आपके मुंह से एक, एक शब्द नहीं फूटा, तब आपने एक बात नहीं बोला। कहाँ चली गई थी तब धर्म निरपेक्षता? तब आपने संविधान नहीं पढ़ा, तब आपको संविधान की भाषा समझ में नहीं आ रही थी। और एक चीज और बता देना चाहती हूं मैं Owaisi साहब को आज, Owaisi साहब ये जो गंदी राजनीति आप करते हो ना मुस्लिम लीडर्स के नाम पर, इसको घर रखिए। अगर आप इतने बड़े हिंदुस्तान के मुस्लिम लीडर होते तो हिंदुस्तान के हर कोने से आपको वोट मिलती, मुसल मुस्लिम वोट्स मिलती, कोई नहीं देता आपको। आप हैदराबाद के अंदर जीत जाते हो, वही बहुत बड़ी बात है। और जहां तक आप ये बात कर रहे हो, मैं आपको फिर से याद दिला देना चाहती हूं कि हिंदुस्तान के स्वर्गीय आदरणीय पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी ने इस प्रथा को, इफ्तार party की प्रथा को जो राष्ट्रपति भवन में चलती थी 2002 में रोक दिया था। और उन्होंने ये बात बोली थी अपने मुंह से कि ये एक धार्मिक कार्यक्रम है और इस तरीके का कार्यक्रम राष्ट्रपति भवन में, क्योंकि ये सार्वजनिक भवन है, ये हिंदुस्तान के लोगों का भवन है, यहाँ नहीं होना चाहिए। तो Owaisi साहब से मैं अब आपके चैनल के माध्यम से पूछना चाहती हूँ, वो क्या आपसे कम मुस्लिम मुस्लिम थे? उनको अपने धर्म पे क्या कम भरोसा था? उनको क्या अपने लोगों से प्रेम नहीं था? हिंदुस्तान के लिए सम्मान नहीं था? लेकिन वो आपसे बहुत बड़े धार्मिक थे। फर्क पता है क्या है Owaisi साहब? वो पहले हिंदुस्तानी थे, पहले वो हिंदुस्तान के बेटे थे, मां भारती पर विश्वास रखते थे, हिंदुस्तान के प्रत्येक नागरिक, हर आवाम के लिए वो जीते थे। तो ये जो गंदी राजनीति आप कर रहे हो, इसको बंद कर दीजिए। और आज आप कह रहे हो हिंदुओं की जीत हुई, फिर से आपने ये धर्म की चोट मारी है, फिर से धर्म की चोट मारी है। Owaisi साहब ने बोला हिंदुओं की जीत, कौन से हिंदुओं की जीत, कौन से हिंदुओं की जीत? ये धर्म की बात नहीं है mister Owaisi, please get this in your head straight and clear. ये धर्म की बात नहीं है शिरीन, ये बात है हिंदुस्तान के इतिहास की, ऐतिहासिक रॉन्ग को करेक्ट करने की। ये बात है हमारी संस्कृति की। रामचंद्र भगवान और जो पुरुषोत्तम, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी हैं, वो हमारा इतिहास है, हमारा गौरव है, हमारा गर्व है। अरे ये लोग तो वो लोग हैं, मुझे अभी तक मैंने पढ़ा है कि जब सोमनाथ के मंदिर को रिकंस्ट्रक्ट करने की बात हुई थी तो उसका विरोध किया था स्वर्गीय पंडित नेहरू जी ने। आप सोचो, सोमनाथ के मंदिर का विरोध।
मैम, इस बीच एक और बात कि आज तक जो Congress ये कहती थी कि राम काल्पनिक हैं, और जिन्होंने जब Ram Mandir का फैसला आया था तो उसको लेकर ये पुनर्याचिका के लिए भी सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए थे, और आज वही Congress और वही Congress के नेता तमाम तरीके की बातें कर रहे हैं रामलला को लेकर। तरफ जो कमलनाथ हैं वो हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं, तो दूसरी तरफ Rahul Gandhi ट्वीट करके राम जी की तारीफ कर रहे हैं।
अब ये इसे कहते हैं, मतलब इनके जो फिर से, मतलब ये जो छद्म रूप धारण कर लेते हैं ना, अब राजनीति के लिए साम दाम दंड भेद सब कुछ करना है। तो अभी तक तो इनको ये वो लोग हैं जो Sonia Gandhi ji सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन फाइल करने के लिए पहुंच गई थी कि रामचंद्र जी का कोई अस्तित्व ही नहीं है, रामचंद्र जी हैं ही नहीं। आज इनकी पुत्री, इनके पुत्र जो हैं स्टेटमेंट जारी कर रहे हैं, priyanka vadra स्टेटमेंट जारी करती हैं कि राम भगवान सबके हैं, राम भगवान सबका भला करेंगे। वो तो करेंगे ही, तुम्हारा भला कर रहे हैं इसीलिए तो तुम इतने सालों से सरकारी आवास में रह रही हो, तुम्हारा भला कर रहे हैं, राम भगवान की कृपा है, इसीलिए तो तुम्हारा ये मंदबुद्धि भाई इतनी इतनी गलतियां करने के बाद भी हिंदुस्तान इसको झेल रहा है।
तुम्हारा, तुम्हारे ऊपर राम भगवान की कृपा है, क्योंकि राम भगवान दयालु हैं, कृपालु हैं, हर एक के हैं, हर हर व्यक्ति के हैं हिंदुस्तान के, हम सबके इष्ट हैं वो, हम सबके ईश्वर हैं, हम सबके आराध्य हैं, इसलिए इनके ऊपर भी कृपा है। लेकिन ये लोग मैंने अभी आपको बोला कि पंडित नेहरू जी ने सोमनाथ के मंदिर को बनने के लिए उन्होंने उसका साथ नहीं दिया, और वो तो आप छोड़ो, जब सोमनाथ मंदिर बन गया उसके बाद पंडित नेहरू वहां पर नहीं गए, तो इनको कैसे ये बात अच्छी लगेगी कि हिंदुस्तान के आदरणीय प्रधानमंत्री जी शिलान्यास में जा रहे हैं? क्यों इनको ये बात पसंद आएगी? वो ये इतिहास, जो ऐतिहासिक जो इतिहास है और इतिहास को मिल करके इन लोगों ने कम्युनिस्ट के साथ डिस्ट्रॉट किया है, उस इतिहास को जब अब दोबारा से पुनर्स्थापित किया जा रहा है, पुनर्जीवित किया जा रहा है हिंदुस्तान के अंदर, तो इनको तो तकलीफ होनी है, इनको तो बुरा लगना ही है। और उसके बाद ये कभी पहनेंगे जनेऊ। और मुझे याद है priyanka vadra जब चुनाव हो रहे थे और उसको लग रहा था कि अब क्या होगा, हम हारने वाले हैं, तो गंगा जी में डुबकी लगाने चली गई। तो ये तो इनके इनके रूप हैं, ये रूप ये दिखाते रहेंगे। इनके रूप से क्या, इनके रूप में क्या परेशानी हमें करनी चाहिए। लेकिन हाँ, आज जो है बहुत बहुत खुशी की बात है, हमारे लिए बहुत बड़ी विजय की बात है, हमारे लिए ये ये दिन जिसका जिसका हर कोई इंतजार कर रहा था। आज सबके घरों में ना खुशी की लहर है। कोई ऐसा व्यक्ति मुझे नहीं लगता अक्रॉस रिलीजन जिसको ये लग रहा होगा कि ये निर्णय गलत है। ये वक्फ बोर्ड के दो चार छः दस लोग मेंबर्स जो हैं उनके अलावा शायद उन्होंने अपने घर में आज दिए ना जलाए हों, उनके घर में ईद ना हो रही हो, दिवाली ना हो रही हो।
धन्यवाद मैम।